हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे हिंदी चैनल में स्वागत है, तो आज मैं आप सभी को इस वीडियो में एक बहुती एजी और एफेक्टिव कॉफी फेस क्रब और कॉफी फेस मास्क की रेसिपी बताने वाली हूँ यह कॉफी फेस क्रब और मास्क आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनेफिशल है, यह आपके संटान, फाइन लाइन्स और रिंकल्स को बहुती एजी ली रिमूव करता है और आपके स्किन को ब्राइट, ग्लोइंग, फेरर और टाइटन बनाता है और अगर आपकी एज 20 और 25 प्लस है तो आपको कॉफी फेस क्रब और फेस मस्क को ज़रूर यूज करना चाहिए क्योंकि कॉफी, सेलुलाइट और सागिन स्किन को हटाता है और आपकी स्किन को टाइटन, ब्राइट, स्पॉटलेस और मच फेरर बनाता है तो सबसे पहले कॉफी स्क्रब को बनाने के लिए हमें चाहिए कॉफी, यहाँ पर मैं Nescafe brand के कॉफी यूज कर रही हूँ, आप किसी भी ब्राइट की कॉफी यूज कर सकते हैं दूसा इंग्रीडेंट हमें चाहिए शोगर या चीनी, चीनी को मैंने थोड़ा सा पीस लिया है ताकि स्क्रब करते टाइम चीनी के जाधा बड़े पार्टिकल्स ना हो और थर्ड और फाइनल इंग्रीडेंट है ओलिव ओईल और अगर आपके पास ओलिव ओईल नहीं है तो आप कोकोनट ओईल या नारियल का तेल भी यूज कर सकते हैं तो कॉफी स्क्रब को बनाने के लिए सबसे पहले एक काटोरी में एक चमच कॉफी लीजिए उसके बाद उसमें एक चमच चीनी डालिए और लास्ली एक चमच ओलिव ओल डालकर सारे इंग्रीडेंट को बहुत य अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए सारे इंग्रीडेंट को बहुत य अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आपका होमेट कॉफी स्क्रब रेडी है और इसको यूस करने का तरीका मैं आपको विडियो के एंड में बताऊंगी तो चलिए अब देखते हैं कि होमेट कॉफी मास कैसे बनाया जाए तो कॉफी मास को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए कॉफी फिर हमें चाहिए कर्ड या योगर्ट जिसको हम दही भी कहते हैं फिर हमें चाहिए बेसन और लासली हमें चाहिए शेहद या हनी तो कॉफी मास को बनाने के लिए सबसे पहले एक साफ कटोरी में एक चमच कॉफी डाल लीजिए फिर उसके बाद उसमें एक चम्मच बेसन डालिए फिर उसमें एक चम्मच शहद या हनी डालिए और लासली दो चम्मच करड़ या योगर्ट डाल कर उसको बहुत ही अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए सब इंग्रिएंट्स को बहुत ही अच्छी तरह मिक्स करना है ताकि ये मास्क बहुत ही स्मूथ और लंफ्री बने और इस मास्क में बिल्कुल भी काठे ना हो सारे इंग्रिएंट्स को बहुत ही अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आपका होमेट कॉफी मास्क रेडी है और ये कुछ ऐसा देखेगा और इसकी consistency थोड़ी सी थिक होनी चाहिए जैसे कि आपको screen पर देख रही है आप इस homemade coffee scrub और mask को अपने face या अपनी full body पर भी use कर सकते हैं तो सबसे पहले coffee scrub को अपने face पर apply करेए उसको gently 2-3 minute के लिए circular motion में अच्छे से massage कीजिए ये coffee scrub आपके sun tan, dark spots या loose या sagging skin को gently remove करेगा और आपके skin को glowing बनाएगा 2-3 minute अच्छे से massage करने के बाद आप इस scrub को गुनगुले पानी से धोलें और फिर उसके बाद एक थिक layer इस coffee mask की अपने skin पर लगाईए और उसको 20-25 minute के लिए छोड़ दें और जब वो अच्छी तरह सूप जाए तो उसे ठंडे पानी से धोलीजिए और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे like और share करना न भूलें और आप मेरे चानल को subscribe भी कर सकते हैं फ्यूचर में बहुत सारी easy और effective home remedies देखने के लिए